नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Knowledge Tweets पर। तो चलिए देख लेते हैं आज का वीडियो। ये जो वीडियो है ये केंद्रीय, यहाँ आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती। ठीक है, तो ये सिपाही भर्ती को लेके उसके रिगार्डिंग में नोटिफिकेशन है और ये नोटिफिकेशन क्या कहता है ये हम देखेंगे। बट आजकल जो चल रहा है, मतलब अभी जो स्टूडेंट्स हैं, जितने भी एस्पिरेंट्स हैं, बहुत फिफ्टी थाउजेंड अप्रॉक्सीमेटली तो एस आई मेंस वाले एस्पिरेंट हैं ही। तो ये टॉक ऑफ द टाउन है। एग्जामिनेशन होगा नहीं होगा क्या होगा। बीपीएससी का एग्जामिनेशन था उसको पोस्टपोन कर दिया गया। फिर बिहार जुडिशरी का एग्जामिनेशन था उसको पोस्टपोन कर दिया गया। फिर कौन सा एग्जामिनेशन था ये डीएलएड वाला, वो भी एग्जामिनेशन हो गया पोस्टपोन। बीएसएससी था, बीपीएसएससी का जो बिहार एसआई मेंस है इसको भी दो बार ऑलरेडी पोस्टपोन किया जा चुका है। तो अभी स्टूडेंट जो प्रिपेयर कर रहे हैं वो तो है, अब एग्जामिनेशन देना है तो वो तो थोड़ा सा रहेंगे ही एक्टिव, प्लस सेंटर पे पहुंचना है, कोविड का टाइम चल रहा है, तो सब लोग के बीच में ये बहुत ही टॉक ऑफ द टाउन बना हुआ है कि एग्जामिनेशन होगा कि नहीं होगा। तो अभी तक तो बीपीएससी का कुछ ऐसा नोटिफिकेशन नहीं आया हुआ। और सुबह हम लोगों ने देखा था प्रभात खबर में कि प्रभात खबर का जो बिहार शरीफ वाला एडिशन था उसमें लिखा हुआ था कि एग्जामिनेशन होगा। वहाँ के डीईओ जो है मनोज कुमार, उन्होंने भी बोल दिया था कि एग्जामिनेशन होगा, हम लोग रेडी हैं। तो अब देख लीजिए उसका होगा कि नहीं होगा, जो भी है दो तीन दिन में आउट हो जाएगा। अभी वाला जो नोटिफिकेशन है ये इसमें है कि सिपाही भर्ती वाला जो है उसको भी आप यहाँ पे देख ही रहे हैं, विषय में लिखा हुआ है लिखित परीक्षा स्थगन के संबंध में, मतलब एग्जामिनेशन को पोस्टपोन करना है उसके संबंध में है। क्या क्या है ये चलिए एक बार देख लेते हैं, लिखा क्या है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन क्या है। केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती द्वारा विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत बिहार पुलिस संगठन में चालक सिपाही के सत्रह सौ बाईस पद एवं विज्ञापन संख्या दो बीस बीस के अंतर्गत बिहार गृह रक्षा वाहिनी सेवा संवर्ग में सिपाही के पाँच सौ इक्यावन पदों पर नियुक्ति के संबंध संबंधित लिखित परीक्षा क्रमशः दिनांक चौदह दस बीस बीस यानी कि बुधवार एवं अठारह दस बीस बीस यानी कि रविवार को निर्धारित की गई थी। ठीक है, बट अब क्या है आगे नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे बोला जा रहा है बिहार विधानसभा आम निर्वाचन के मद्देनज़र परीक्षा केंद्र उपलब्ध ना हो पाने के कारण उपर्युक्त दोनों परीक्षाओं को स्थगित की जाती है। अभी देखिए बीपीएसएससी वाला, बीपीएससी का जो नोटिफिकेशन आया था, जुडिशरी वाला एग्जाम, जुडिशल सर्विसेज का एग्जामिनेशन और बीपीएससी का जो मेंस एग्जामिनेशन उसको पोस्टपोन करने के लिए, तो वहाँ पे तो अपरिहार्य कारण बोला गया था। एटलीस्ट यहाँ पे आपको बताया जा रहा है, आपको मतलब स्टूडेंट जो प्रिपेयर करते हैं और मतलब उनका है ही कि प्रिपेयर करना है, एग्जाम देना है, एग्जाम क्वालिफाई करना है, उन लोग को, उन लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पे रीज़न एटलीस्ट समझाया जा रहा है कि ये जो हमारा इलेक्शन होने वाला है और इसलिए सेंटर नहीं अवेलेबल हो पा रहा है। बहुत सारी चीज़ें होती है, अरेंजमेंट करना होता है, ट्रेनिंग देना होता है, सब कुछ करना होता है, तो ये सब के वजह से नहीं हो पाएगा, इनका अरेंजमेंट नहीं हो पाएगा, तो एग्जामिनेशन को स्थगित किया जाता है। ये जो दो एग्जामिनेशन होने वाला था चौदह दस को, मतलब चौदह अक्टूबर और अठारह अक्टूबर को जो एग्जामिनेशन होने वाला था, कौन कौन सा पोस्ट है ये पोस्ट, वही सिपाही भर्ती मतलब चालक सिपाही सत्रह सौ बाईस पोस्ट और बिहार गृह रक्षा वाहिनी सेवा संवर्ग के सिपाही जो हैं फाइव फिफ्टी वन पोस्ट, ये भी दोनों को स्थगित कर दिया। इन परीक्षाओं की नई तिथि अलग से निर्धारित की जाएगी और उसकी सूचना परिषद की वेबसाइट तथा बिहार के मुख्य समाचार पत्रों के माध्यम से प्रकाशित की जाएगी। ठीक है, तो अब एज मतलब एज ऑफ now ये एग्जामिनेशन को पोस्टपोन कर दिया गया है। नया डेट्स जैसे ही आता है या उसको शेड्यूल हो जाता है तो वो आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा। इसकी जो वेबसाइट है ऑफिशियल वेबसाइट, उस पर बता दिया जाएगा, या फिर मुख्य समाचार पत्र जैसे कि दैनिक जागरण, हिंदुस्तान, प्रभात खबर, ये सब में भी आपको मिल जाएगा देखने को। तो ये सब आप कर सकते हैं, ये जो भी न्यूज़पेपर है उसको आप देखते रह सकते हैं, या वेबसाइट को आप विज़िट कर सकते हैं, या फिर चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन यहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। फिर विज्ञापन, फिर फोर्थ पॉइंट क्या है, विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत दिनांक चौदह दस बीस बीस बुधवार की लिखित परीक्षा से संबंधित अभ्यर्थी अपने प्रवेश पत्र सुरक्षित रखेंगे। नई तिथि निर्धारित किए जाने पर अभ्यर्थियों को इन्हीं प्रवेश पत्रों के आधार पर परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति प्रदान की जाएगी। तो देखिए अभी यही हो रहा है, हमारे जो स्टूडेंट भी हैं पेड ग्रुप के स्टूडेंट को तो मतलब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी है उनको बताने की, तो वहाँ पे भी यही सारा कंसर्न मैं देखते रहती हूँ, दिन भर लोग यही करते रहते हैं कि इवन कि एडमिट कार्ड जारी हो चुका है, तो एडमिट कार्ड <laughs> जारी होने के बाद भी एग्जामिनेशन को पोस्टपोन किया जा सकता है। तो यहाँ पे आप प्रत्यक्ष दर्शन कर सकते हैं आप इस चीज़ का कि इनका भी प्रवेश पत्र जो है, इनका जो एडमिट कार्ड है वो भी इनको मिल गया था और अब बोला जा रहा है कि इसी को सुरक्षित रखिए, इसी बेसिस पे आपको वापस से फिर से एग्जामिनेशन देना होगा। तो ये भी सिस्टम है, ये भी सिस्टम का पार्ट है, ये भी तरीका है, अब यही है। तो चलिए अभी तो फ़िलहाल यही एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन आया था, तो I thought कि बता दिया जाए आप लोगों को, जो भी प्रिपेयर कर रहे हैं उनको पता चल जाना चाहिए। प्लस जैसे ही बीपीएससी का भी नोटिफिके बीपीएसएससी का भी इनको कोई नोटिफिकेशन आता है, एग्जामिनेशन हो रहा है नहीं हो रहा है, फिलहाल तो यही लग रहा है कि हो रहा है, क्योंकि प्रभात खबर में बहुत अच्छे से दे दिया है कि जो डीओ है वो खुद बोल दिए कि we are ready, we are we are giving training to the people, और जो भी इन्विजिलेटर है सबको ट्रेनिंग मिला मिल रहा है, हम लोग रेडी हैं पूरी तरह से, और एग्जामिनेशन होगा भी अब ग्यारह अक्टूबर को। तो मेरा <laughs> कंसर्न है बिहार एस I mains के जो स्टूडेंट है, आप लोग ये सब फिर भी मत सुनिए, ये सब मत देखिए, अपना प्रिपरेशन करते रहिए। एग्ज़ाम टला तो फिर से रिवाइज़ कीजिएगा और नहीं टला तो एग्ज़ाम अच्छे से दीजिए, क्रैक कर लीजिए और ये सब चक्कर से हट जाइए। ये एग्ज़ाम फॉर्म भरना है तो प्रिपरेशन करना है तो फिर उससे उसका मेन प्री स्टेज तो मेंस स्टेज, फिर ये वो, फिर अचानक से एग्जामिनेशन कैंसिल तो एग्जामिनेशन पोस्टपोन। अगर एग्जामिनेशन 11 अक्टूबर को हो रहा है तो मेरे, मेरी यही काइंड रिक्वेस्ट है बिहार एसआई मेंस के सारे एस्पिरेंट्स की, इतना आप लोग बहुत अपना फुल एफर्ट लगा दीजिए, अपनी जितनी पोटेंशियल है पूरे पोटेंशियल अपनी पूरी एबिलिटी के साथ एग्जामिनेशन दीजिए। और ये सिस्टम, ये जो बाप रे, ये जो जो सिस्टम है इससे बाहर निकलिए, ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है। स्टूडेंट क्या करे, अब क्या करे, एम्प्लॉयमेंट के चक्कर में करेगा ये प्रिपरेशन और बस ये एक विशियस साइकिल में बस फंस के रह जाता है। इसीलिए पढ़ाई कीजिए आप लोग और पढ़ाई कीजिए अच्छे तरीके से, अपना रिवीजन कीजिए और होपफुली इस एग्जामिनेशन को क्रैक कीजिए। चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.